और एक मन में सवाल है, और एक मन में सवाल है, वो सवाल क्या है कि सर अब तैयारी कैसे, या मुख्य परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा, अब तैयारी कैसे करें? क्योंकि देखिए एग्जाम का डेट जो है वो लगभग बढ़ चुका है, तो परीक्षा की जो तिथि है वो लगभग बढ़ चुकी है, डेट तो एक्सटेंड हो गया है। अब आने का सूचना की बात है, लेकिन हम लोगों को तो लगभग लग चुका है कि एक डेट एक्सटेंड हो ही जाना है, क्योंकि भाई अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो डेट तो एक्सटेंड हो जाएगा। तो क्या हमें मुख्य परीक्षा की तैयारी करना है? तो बिल्कुल, अगर जो भी बच्चे, देखिए इसमें बच्चे अलग-अलग कैटेगरीज के होते हैं, जैसे एक होता है फ्रेशर, बिल्कुल फ्रेशर है, एक होता है जो जिसने एक से दो अटेम्प्ट दिया है, और एक होता है जिसने तीन से चार अटेम्प्ट सीरियस वाले दिए हैं, सीरियस अटेम्प्ट, वो टाइम पास वाला अटेम्प्ट नहीं कि सोना बाबू को दिलाने गए तो हम भी दे दिए, ऐसा वाला अटेम्प्ट नहीं, सीरियस अटेम्प्ट की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो जो भी बच्चे फ्रेशर्स हैं, यानी जो भी बच्चे पहली बार इसको पढ़ रहे हैं, वो बच्चा जो है वो प्रीलिम्स पर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस रख सकता है। उसको मन करे तो मेंस का, मन करे तब, या वीक में तीन से चार आंसर्स लिख सकता है। लेकिन जो भी बच्चा जो है, जो एक से दो अटेम्प्ट दे दिया है, वो प्रीलिम्स के साथ साथ मेंस पर भी थोड़ा फोकस करेगा और वो कम से कम एक आंसर तो डेली उसको लिखना चाहिए। और जो भी बच्चे तीन से चार अटेम्प्ट दे चुके हैं, वो प्रीलिम्स और प्लस मेंस दोनों वो भी लेकर चलेंगे और कम से कम दो आंसर वो डेली रोजाना बेसिस पर लिखिए। प्रीलिम्स के लिए अब आपका लगभग सिलेबस खत्म होने के कगार पर है, तो आप प्रीलिम्स के लिए टेस्ट सीरीज जो है वो जिन्होंने नहीं लगाया था वो टेस्ट सीरीज अब लगाना शुरू कर दीजिए, चाहे वो सेक्शनल टेस्ट हो और चाहे फिर वो फुल लेंथ टेस्ट हो। और ये भी टेस्ट सीरीज तो लगाना पड़ेगा ही, टेस्ट सीरीज, और ये भी। और साथ ही साथ रिवीजन के लिए कुछ समय को बांट लीजिए, रिवीजन के लिए भी कुछ समय को बांटना पड़ेगा। कैसे बांटेंगे? रिवीजन के लिए भी कुछ समय बांटिए, कुछ न्यू पढ़ने के लिए भी बांटिए, कुछ मेंस पढ़ने के लिए भी बांटिए और कुछ टेस्ट सीरीज देने के लिए भी बांटिए। तो अपने समय को वैसा करना पड़ेगा। जो आपने पढ़ लिया है ऑलरेडी वो आप रिवाइज करते रहिए, हर दिन ऐसा टाइम बांट लीजिए। जो नहीं पढ़ा है, जो पहली बार पढ़ रहे हैं या करंट अफेयर्स हो या कोई टॉपिक हो, उसको भी थोड़ा हर दिन एक से दो आंसर जो भी एक्सपीरियंस्ड बच्चे हैं वो थोड़ा सा लिखें। और टेस्ट सीरीज जरूर से जरूर लगाए, यानी हर दिन कम से कम ये जरूर प्रयास करें कि वीक में एक सौ क्वेश्चन का टेस्ट या फिर फुल लेंथ टेस्ट डेढ़ सौ क्वेश्चन का, और डेली बेसिस पर कम से कम बीस से तीस क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे? बीस से तीस क्वेश्चंस को या दस क्वेश्चन को भी मान लो, टेन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे? तो इसके लिए आपके पास तरीका है कि आप घटना चक्र का प्रयोग कर सकते हैं। जो चैप्टर आप पढ़ रहे हैं उसको टेस्ट लगा लो, ठीक है। बिहार जीके में अगर मान लीजिए कि आपको टेस्ट नहीं मिलता है तो बिहार जीके आप हमारी क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें हम लोग जैसे टॉपिक्स खत्म होते हैं तो हम लोग कुछ टेस्ट कर लेते हैं, पांच क्वेश्चन, दस क्वेश्चन, कुछ कुछ करते हैं, जितने सवाल आए हुए थे प्री वाई क्यूज का भी टेस्ट करते हैं। जैसे अभी हमने बिहार ज्योग्राफी का पूरा टेस्ट लेने की बात की है कि हम बिहार ज्योग्राफी का पूरा टेस्ट लेंगे संडे को या सैटरडे को, तो उस प्रकार से आपका यहाँ से भी टेस्ट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। करंट अफेयर्स का भी टेस्ट आप ज्वाइन कर सकते हैं, तो ये आपके ऊपर है, ये तो पेड बैचेज की बात है, ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। आने वाले समय में इकोनॉमी की भी पेड क्लासेस आएगी, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें भी हम लोग टेस्ट और कंटेंट दोनों पर फोकस करेंगे। बिहार जीके में तो बहुत ज़्यादा टेस्ट नहीं होता, क्योंकि बहुत ज़्यादा कितना ही सवाल बना लीजिएगा अलर बलर टाइप से, लेकिन फिर भी जितना होता है हम लोग लगातार इसमें कोशिश करते हैं। तो ये मेरा कहना है कि आप टेस्ट को जो है वो जरूर जरूर से जरूर जो है वो दीजिए, हर दिन दीजिए टेस्ट को। अगर टेस्ट को ही अगर आप नहीं देंगे तो फिर आप बेहतर परफॉर्मेंस एग्जाम में नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एग्जाम में अल्टीमेटली आपका नॉलेज नहीं, आपका वहां पर एमसीक्यू है क्या है उसकी चेकिंग होती है। आपने सही बनाया गलत बनाया, आपके पास नॉलेज क्या था, आपने कैसे बनाया, that doesn't matter. तो नॉलेज तो होना चाहिए, लेकिन नॉलेज के साथ साथ आपके पास टेस्ट देने की एबिलिटी भी होनी चाहिए कि उस प्रेशर सिचुएशन में आप कैसे अपने आप को संयम बनाकर रखते हैं। That is the main thing, ठीक है। तो इस प्रकार से आप जो है वो टेस्ट भी दीजिए, और अगर आपको लगता है कि बिहार जीके और करंट अफेयर्स और इकोनॉमी में आपको दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है तो आप हमारे बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि हमारा पेड बैच है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो बातचीत आपस में थोड़ा सा कम करके एक कदम मंजिल की ओर ऐसा लिख करके सिलेक्शन नहीं होगा। एक कदम मंजिल की ओर लिखने से सिलेक्शन नहीं हो जाता। लिख लिए हैं और बातचीत कुछ अलर बलर टाइप का कर रहे हैं, उससे सिलेक्शन नहीं होगा। सिलेक्शन आपकी दृढ़ इच्छा शक्ति से होगा। हाँ, अलग बात है कि आप नाम को बदल करके बहुरूपिया बन करके आप यहां पर कमेंट कर सकते हैं, एसडीएम नहीं बन पाएंगे, इस चीज को समझ लीजिए। और इस चीज को जितना जल्दी समझ जाएंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। अगर आपको लग रहा है कि आप बहुत तेज हैं और अरे यार हम तो नाम बदल करके यहां पर बातचीत करते रहेंगे, लड़का लड़की बन जाएगा, लड़की लड़का का नाम लिख लेगा, तो वो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन एक दिन के बाद आपको भी पछताना पड़ेगा। और उस दिन उस दिन जब आप पछताएंगे तो अपने आप में रोएंगे आप, क्योंकि आपके माता पिता ने तो आपके लिए पैसा दिया, लेकिन आप उस दिन रोएंगे कि हमने ये क्या किया। और फिर उस दिन आपके आंसू पोंछने वाला भी कोई नहीं होगा, और फिर वही होगा जो मंजूर खुदा होगा। फिर आप वही दस पंद्रह हजार की नौकरी दिल्ली और गुड़गांव और नोएडा में खोजेंगे, तो वही होगा। फिर जो सपना लेकर आप आए थे वो नाम बदलने के साथ ही वो सपना भी आपका बदल जाएगा।
तो इस चीज को ध्यान में रख लीजिए। आप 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 किसी और को धोखा नहीं दे रहे, आप अपने दोस्तों को धोखा नहीं दे रहे, आप हमें डिस्टर्ब करके नहीं कुछ करेंगे, आप अपने आप को धोखा दे रहे हैं और सबसे ज्यादा आपके माता पिता को आप धोखा दे रहे हैं। हमें क्या ही धोखा देंगे, हम तो आपको फ्री सर्विस दे रहे हैं। तो इस चीज को समझ लीजिए। नाम लिखने से, बातचीत करने से, क्लास में कंसंट्रेशन नहीं बनाए रखने से आपको इस क्लास में आने का कोई मतलब ही नहीं बनता है। ठीक है, समझ लीजिए इस चीज को। विशेष तौर पर बात बाकी इस चीज का थोड़ा सा फोकस करिए और समयबद्ध तरीके से अभी भी आपके पास समय है कि करंट अफेयर्स को रेगुलर बेसिस पर करिए। करंट अफेयर्स दो महीने का और बढ़ जाएगा, रेगुलर बेसिस पर करिए, क्योंकि जो पिछला है सितंबर से शुरू तो होगा, लेकिन इधर वाला महीना बढ़ता जा रहा है, आप पर बर्डन बढ़ता जा रहा है, आपको लग रहा है एग्जाम डेट बढ़ रहा है, लेकिन वो आपके बर्डन बढ़ा दे रहा है। एग्जाम डेट बढ़ना अच्छी बात नहीं होती, क्योंकि वो आपके बर्डन को ही बढ़ा देता है और फिर कभी-कभी सवाल नए नहीं बनते, पिछले वाला ही सवाल पूछता है, तो फिर पिछली वाली चीजें आप भूल जाते हैं। इसलिए आप रेगुलर रिवीजन भी करते रहिए। ठीक है, ये मेरा आपसे रिक्वेस्ट है।